हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? I hope so कि आप सब अच्छी होंगे। Exam Point में आप लोग का स्वागत है। Exam Point की तरफ से आप लोगों के लिए 67 बीपीएससी पीटी एग्जामिनेशन के लिए और आप लोग के मांग पर भी मैंने बिहार स्पेशल शुरू कर दिया है। कई सारे वीडियो बिहार स्पेशल पे बन चुके हैं, जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं देखे हैं वो जाकर देखिएगा, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बीपीएससी पीटी एग्जामिनेशन में जिस जिस टॉपिक से बिहार स्पेशल में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको सारे के सारे Exam Point की तरफ से करवाए जाएंगे। सबसे पहले मैं बता देती हूँ कि आज के सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है जिसका नाम है GI tag product in Bihar, यानी बिहार के किन किन प्रोडक्ट को, किन किन जो सामग्री है जिसको GI TAG दिया गया है, कौन कौन सा ऐसी चीज़ है जिसको GI TAG प्रदान की गई है, इसके बारे में आज के सेशन में आपको बताया जाएगा। GI TAG से एक क्वेश्चन आपके बीपीएससी एग्जामिनेशन में आना तय है। बीपीएससी ही नहीं, आपके बिहार स्पेशल जितने भी एग्जामिनेशन आप दे रहे हैं, कोई भी आप बिहार स्पेशल एग्जाम दे रहे हैं, उनमें आपको GI TAG से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। यहाँ तक कि आपको मेंस में भी इसको लिखने के लिए आता है और इंटरव्यू में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस सेशन को बहुत अच्छे तरीके से देखिएगा। और मैं आपको बता देती हूँ, बहुत ही छोटा सेशन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि GI TAG प्रोडक्ट कौन कौन से हैं बिहार के जिसको दिया गया है। उसके बाद मैं GI TAG का इम्पोर्टेंट क्या क्या है, GI TAG के किसको मिलता है, इस सब के बारे में पूरी की पूरी जानकारी मैं आपको दूंगी। और जैसा कि आप देख रहे हैं, खुद का मेरा हैंड रिटन नोट्स है, बीपीएससी पीटी के लिए मैंने बनाया था बिहार स्पेशल पे, उसी को मैं आपको शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन। तो सेशन में देखिए, सबसे पहले मैंने लिखा है बिहार में GI TAG उत्पादों की सूची, यानी कि बिहार में कौन कौन से उत्पाद हैं जिसको GI TAG मिल चुका है। तो देखिए सबसे पहले जो है इधर देख लीजिए, सबसे पहला है वो सिलाव खाजा। सिलाव खाजा, जैसे कि आपको पता है कि बहुत हर एक स्टेट, जितने भी भारत के जो राज्य हैं सभी में इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट से कुछ उत्पादन होते हैं, उत्पाद होते हैं, उसको GI TAG दिया जाता है। अभी मैं आपको बताऊंगी, पहले आप इसको देख लीजिए, उसको अच्छे तरीके से मैं GI TAG को बहुत अच्छे तरीके से बता दूंगी ताकि आप कभी भी जीवन में भूल नहीं पाइएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो देखिए पहला जो है, एक तरफ मैंने GI TAG उत्पाद का नाम लिख दिया है, एक तरफ स्थान का नाम लिखा है, ठीक है। जैसा कि आपको पता है बिहार में टोटल अड़तीस जिला है, तो अड़तीस जिला में से कौन कौन जिलों में उत्पाद होता है, यानी उत्पादन होता है ये। तो देखिए पहला है वो सिलाव खाजा। तो पहला सिलाव खाजा कहाँ है? तो नालंदा के राजगीर में। दूसरा है सुजनी कढ़ाई। सुजनी कढ़ाई ये मुजफ्फरपुर के फेमस उत्पाद है जिसको GI TAG प्रदान किया गया है। तीसरा है सिक्की ग्रास हैंडीक्राफ्ट, ये पश्चिमी चंपारण का उत्पाद है। अब उसके बाद देखिए चौथा मधुबनी पेंटिंग, ये मिथिला क्षेत्र में है। सिल्क, भागलपुर सिल्क, ये भा, आपका जो हो जाएगा ये भागलपुर में ही है। शाही लीची मुजफ्फरपुर में, और आपको बता देती हूँ शाही लीची का खेप तो ब्रिटेन तक भी जा चुका है। अब देखिए कतरनी चावल मुंगेर, बांका और भागलपुर। ध्यान दीजिएगा कतरनी चावल तीन, तीन, तीन जिलों में बिहार के हैं, मुंगेर में, बांका और भागलपुर में। जर्दालू आम भागलपुर का प्रोडक्ट है। उसके बाद देखिए मघी पान, मघी पान है वो गया औरंगाबाद, नवादा और नालंदा, इन चार जो जिला है उनमें ये मगही पान बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है बिहार में और इसको GI TAG प्रदान किया गया है। उसके बाद देखिए अपलिक खटवा, एक तरह से ये एक अचार टाइप में होता है, ये बिहार का, सिर्फ इसमें बिहार डाल दिया गया है, कोई भी जिला का नाम नहीं दिया गया है। तो आपने अभी देख लिया कि 10 इंपॉर्टेंट जो प्रोडक्ट हैं जिसको बिहार में GI TAG दिया गया है। अब ये GI TAG क्यों दिया जाता है, आखिर GI TAG का मतलब होता क्या है, GI TAG हर स्टेट के अलग-अलग प्रोडक्ट को क्यों दिया जाता है, इसका शुरुआत कब हुआ, इस सब को मैं अभी आपको एक-एक करके नोट में बताती हूँ। तो थोड़ा सा देख लीजिए कि क्या-क्या होता है, GI TAG कैसे दिया जाता है, कितना महत्वपूर्ण है, ये सब आप देख लीजिए। तो पहला नोट मेरा जो बोल रहा है ये है कि GI TAG, देखिए उसका मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है। तो देखिए GI TAG क्या है, तो देखिए GI TAG पहले मैंने लिखा है क्या है, तो देखिए GI TAG किसी उत्पाद में दिए जाने वाला एक विशेष टैग है तथा यह मुख्य रूप से कृषि, प्राकृतिक, हस्तशिल्प और औद्योगिक उत्पाद को दिया जाता है जो किसी भी विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में निर्मित होते हैं और जिनमें चिन्हित विषयों पर का उस स्थान पर विशेष गहरा संबंध होता है। तो आप समझ गए होंगे कि किसी भी उत्पाद को दिए जाने वाला एक विशेष टैग है। जैसे कोई भी व्यक्ति को आ, कोई भी उपाधि मिलती है, जैसे कि आपको मैंने बहुत बार पहले किसी को अवार्ड दिया जाता है, उस तरीके से प्रोडक्ट को भी एक विशेष टैग दिया जाता है। यह टैग मुख्य रूप से किस किस में दिया जाता है, तो देखिए पहला जो कृषि, दूसरा प्राकृतिक चीजों में, तीसरा हस्तशिल्प और औद्योगिक के उत्पादों में दिया जाता है, जो किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र में होते हैं और उसके उससे गहरा संबंध रहता है। दूसरा नोट देख लीजिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत में GI TAG act 1999 में आया था, ठीक है, यानी कि 1999 में पहली बार भारत में GI TAG आया था। ध्यान दीजिएगा भारत में, ठीक है, भारत में GI TAG का जो एक्ट आया था, यानी कि एक्ट के तहत इसको रखा गया कि अब कुछ भी ऐसा प्रोडक्ट होगा जिसको एक, एक इंडिकेशन दिया जाएगा, विशेष इंडिकेशन दिया जाएगा, विशेष टैग दिया जाएगा। ये जो एक्ट आया था 1919 में आया था, इसको ध्यान रखिएगा। अगला देख लेते हैं, अगला नोट जो कह रहा है कि सरकार कुछ उत्पादकों को मौलिकता और बाजार में उसे प्रमुखता दिलाने के उद्देश्य से यह टैग देती है। इसके लिए पेटेंट डिजाइन एवं ट्रेडमार्क कंट्रोलर जनरल के अधीन काम होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है लाइन, ध्यान से इसको देखिएगा कि सरकार उत्पाद को मौलिकता, बाजार में उसे प्रमुखता दिलाने के उद्देश्य से यह टैग देती है। इसके लिए पेटेंट डिजाइन और ट्रेडमार्क और कंट्रोलर जनरल के अधीन काम करती है। यानी कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट जिस पे लोगों की नज़र काफ़ी ज़्यादा गहरी हो सके, उसके तरफ अट्रैक्शन हो सके, इसीलिए हर स्टेट में अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग करके प्रोडक्ट, जो भी इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट हैं उनको दिया जाता है और कुछ रेयर प्रोडक्ट को भी GI TAG दिया जाता है। और इसके अलावा आप देख लीजिए इसके लिए पेटेंट डिजाइन और ट्रेडमार्क कंट्रोलर जनरल के अधीन काम करता है, ठीक है। अब अगला देख लीजिए, उसके बाद नोट नंबर आपका आ जाता है 3।
तो मेरा नोट नंबर थ्री में कह रहा है कि GI TAG का महत्व, ठीक है, GI TAG का महत्व। देखिए महत्व क्या है, तो यह स्थानीय उत्पादों को संरक्षण एवं बढ़ावा देना होता है, ठीक है, पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट में मैंने लिखा यह ग्रामीण और आदिवासी समुदायों को आर्थिक उत्थान में सहायक होता है। तीसरा है उत्पादों में निर्मात निर्यात को बढ़ावा देता है। अब तीनों चीज का मैं आपको अच्छे से समझा देती हूँ। देखिए स्थानीय उत्पादों का संरक्षण एवं बढ़ाना बढ़ावा देता है। देखिए मान लीजिए आपके जिले में कुछ इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, जैसे जर्दालू आम, जो भी भागलपुर के रहने वाले हैं उनको जर्दालू आम, जर्दालू आम GI TAG मिल गया तो काफी ज्यादा फेमस हो जाता है। और फेमस जो होता है न ही स्टेट स्टेट बाई बल्कि विदेशों तक भी इसकी बात जाती है। इसको और भी अच्छे आज ज़्यादा निर्यात करने के लिए गवर्नमेंट इसको GI TAG प्रदान करती है। तो जो स्थानीय जो लोग होंगे जो जर्दालू आम उगाते हैं उनके तो इनकम बढ़ जाएगी, इसके लिए GI TAG का महत्व दिया गया। दूसरा, ग्रामीण और आदिवासी समुदाय के आर्थिक उत्थान में सहायक होता है। जो ग्रामीण है और आदिवासी हैं उनका जो GI TAG जो प्रोडक्ट है बहुत ही देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक जाएंगे तो उनकी जो आर्थिक स्थिति है वो सही हो जाएगी। तीसरा जो है उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा मिलता है। बिल्कुल जहां एक जहां मान लीजिए पाँच किलो बिक रहा है, अगर वो देश विदेश में तक जा रहा है तो वहां पचास किलो भी निर्यात करना पड़ेगा। तो जब निर्यात होगा तो पैसे ज़्यादा आएंगे, उनके आर्थिक जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और इससे जो आदिवासी जो समुदाय है, ग्रामीण क्षेत्र है, उनका भी उत्थान होगा, उनके लाइफ का भी अच्छे तरीके से आगे बढ़ेगा। अब देखिए उसके बाद नेक्स्ट नोट, नोट है मेरा वो है कि GI TAG एक्ट 1919 में जो आया था पहली बार भारत में आने के बाद सबसे पहला जो GI TAG दिया है दार्जिलिंग को चाय को दिया गया है। दो हज़ार चार में चार में यह भारत का पहला उत्पाद था। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, GI TAG जो एक्ट 1919 में तो आ गया, लेकिन तब से कोई भी GI TAG किसी भी प्रोडक्ट को दिया नहीं गया। पहला बार कब दिया गया तो 2004 में दिया गया। किसको? तो दार्जिलिंग की चाय को दिया गया। दार्जिलिंग की चाय आप सबको पता ही है, भारत का पहला जो उत्पाद है जिसको GI TAG दिया गया वो है दार्जिलिंग की चाय। कब दिया गया? तो 2004 में दिया गया। इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट नजर से रखिएगा और लिख लीजिएगा बिल्कुल। आप, आप मैं अगर आप, आप हमसे पूछते हैं तो हम मैं आपको कहूँगी सेम आप मेरा कॉपी भी कर सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए अगला जो है, अगला नोट है कि जब किसी उत्पाद में GI TAG मिलता है तो उसका मान्य 10 सालों तक रहता है। यानी कि मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट का, जैसे जर्दालू आम हो गया, कतरनी चावल हो गया, बिहार के जो GI TAG है उसका जो अगर कोई पेटेंट करवा देता है, GI TAG मिल जाता है तो वो 10 साल तक ही मान्य रहेगा। 10 साल के बाद फिर से उसको जाकर जो नाम दिया गया था कि डिजाइनर एवं ट्रेडमार्क कंट्रोलर के पास फिर से जाके फॉर्म भर के फिर से उसको बढ़ाया जा सकता है। तो ध्यान दीजिएगा 10 साल तक ही उसकी मान्यता रहेगी, 10 साल के बाद फिर से उसको आगे किया जाता है।
अब उसके बाद देख लीजिए कि अगला नोट है कि भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री का मुख्यालय चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। जो GI TAG देने के लिए जो प्रोडक्ट को दिया जाता है उसका जो मुख्यालय है वो चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री का मुख्यालय चेन्नई और तमिलनाडु में स्थित है। चेन्नई और तमिलनाडु का मुख्यालय होने के कारण, क्योंकि देखिए चेन्नई तमिलनाडु में काफी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, काफी रेयर प्रोडक्ट्स भी होते हैं, जैसे केरल, केरल केरल आपको पता है कि मसालों का बगीचा के नाम से जाना जाता है, तो वहाँ पे कई सारे ऐसे मसाले हैं जिसको GI TAG प्रदान किया गया है, जैसे हल्दी और भी कई ऐसे प्रोडक्ट है जिसको GI TAG दिया गया है। तो आपने देख लिया कि जितना भी बिहार के इंपॉर्टेंट जी प्रोडक्ट प्रोडक्ट है जिनको D I G I tag प्रदान किया गया है वो सारा के सारा मैंने आपको बता दिया। आप एक नज़र में देख सकते हैं, वन लाइनर में आपको याद करना है तो वन लाइनर में दस ही हैं जिसको GI TAG दिया गया है। और बहुत सारे स्टूडेंट अभी कहेंगे कि मखाना, तो मखाना को अभी GI TAG का उपाधि नहीं दी गई है, यानी कि GI TAG अभी रखा नहीं किया है। बात किया गया है कि अगर रखा जाएगा तो मिथिला मखाना करके रखा जाएगा, लेकिन अभी वो कंफर्म नहीं हुआ है, तो उस पर आप लोग ध्यान न दीजिएगा। जो जो GI TAG में दिया हुआ है मैंने सबको आपको बता दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि GI TAG होता क्या है, इसको कैसे निर्धारित की जाती है, इसका मुख्यालय कहाँ है, स्टार्ट कब से हुई, पहला प्रोडक्ट कौन सा था, ये सब मैंने आपको हैंड रिटन नोट्स, मेरा खुद का बनाया हुआ हैंड रिटन नोट्स है, वो मैंने आपको बता दिया, आपके साथ शेयर कर दिया। जिस भी स्टूडेंट पहली बार बीपीएससी का पीटी तैयारी कर रहे हैं वो मेरे हैंड रिटन नोट्स को फॉलो कर सकते हैं और अपना तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। तो आज के सेशन में बस मैं इतना ही रखती हूँ और मैं आपको बता देती हूँ जाते जाते कि मैं क्या क्या बिहार स्पेशल में पूरा का पूरा आपको कंप्लीट करवाऊंगी। तो देख लीजिए, इस 67 के लिए बिहार स्पेशल का विषय सूची है जिसको मैंने पूरा लिख रखा है। कम से कम 18 से 20 टॉपिक है जो मैं आपको बिहार से स्पेशल पीटी एग्जामिनेशन के लिए पूरा का पूरा करवा दूंगी। आज हर एक चीज़ को मैं करवा दूंगी ताकि आपको बीपीएससी के एग्जामिनेशन में पीटी में आपको 90% क्वेश्चन मेरे जो हैंड रिटन नोट्स है उसी से आपको लड़ जाएगा। आप मेरे नोट्स को फॉलो भी कर सकते हैं और जो भी स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, क्योंकि मैंने उस पर आस्था ये ना जाने और भी बहुत सारे कोचिंग के क्लास नोट्स उस पर मैंने शेयर किया है, साथ ही साथ अपना हैंड रिटन नोट्स भी मैंने शेयर किया है, तो आप लोग को फायदा ही होगा। जिस भी स्टूडेंट को ये आपको चाहिए तो मैं उसको पीडीएफ के रूप में टेलीग्राम अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगी, आप लोग उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। और जाते जाते मैं आपको बता देती हूँ 67 बीपीएससी का पीटी एग्जामिनेशन का जो डेट है अप्रैल 30 अप्रैल को संभावित है। आप लोग उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करिए और जिस भी स्टूडेंट को कोई भी नोट्स वगैरह कुछ चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट करके लिख दीजिएगा, मैं मेरे पास रहेगा तो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.